पिलिपियों की पुस्तक दो उसका 14 और 15 सब काम बिना कुड़कुड़ाए और बिना विवाद के किया करो ताकि तुम निर्दोश और भोले होकर टेड़े और हटीले लोगों के बीच परमेश्वर के निशकलंक संतान बने रहो जिनके बीच में तुम जीवन का वचन लिए हुए जगत में जलते दीपकों के समान दिखाई देते हो काम बिना कुड़कुड़ाए और बिना विवाद के किया करो ताकि तुम निर्दोश और भोले होकर टेड़े और हटीले लोगों के बीच प्रभु के निशकलं संतान बने रहो तेड़े और हटीले लोगों के बीच तुम जीवन का वचन लिए हुए जगत में जलते दीपकों के नाई दिखाई दो हटीले और तेड़े लोगों के बीच जलते हुए दीपक दिखाई दो हटीले लोगों के बीच तुम जागते दीपक दिखाई दो इस संसार में हम इस जोती के समान हम जगने के लिए बुलाए गए हैं इस संसार में अंदकार है, बुराई है, दुष्टता है, हटीले लोग है उसके बीच में, टेड़े लोग है उसके बीच में हम सत्य और सिदाई का प्रचार करने के लिए बुलाए गए हम चबकने के लिए बुलाये गए वुष्चुता प्रभू की और से नहीं है जो संसार में है हमें पाग पवत्रताईику स्तापित करने के लिए प्रभू ने हमें बुलाया है शैतान नियंदकार फेलाया है बड़ प्रभू ने अपनी जोती के रूप में हमें भेजाए, हमें चमकना है हमें प्रभु के कलाम को अपनी लाइफ में लेके आना है ताकि लोग प्रभु के स्वभाव को हमारे जीवन में देखें और उनकी लाइफ चेंज हो हमें उनके सिस्टम को कॉपी नहीं करना, वो डेड़े हैं हमें प्रभु के सिस्टम को लेके आना है हालिलोया हमें प्रभु के जोती के समान उन जागते होए दीपकों के समान हमें जलना है हालिलोया, कितना सामर्थी बचन इस संसार में हमें चमकना है हटीली लोगों की बीच में हमें चमकना जो कंगाल पन है ये प्रबु की और से नहीं है ये पाप जो फैला हुए प्रबु की और से नहीं है दुष्टता जो संसार में जो अंदकार शेतान ने फैला दिया है प्रबु चाता है आप चाग रुख थो आप चाएं जोती बनके और अंदकार को भगाएं आज दुष्ट दुश्ट आदतें जो आज लोगों की लाइफ में आपकी जोती चम्के लोग देखें आपको देखके लोग बदलें आपको देखके उनके हाट में उनका conscious हुने बोलें कि मैं सही नहीं, मुझे कुछ जानना है मुझे कुछ पकड़ना है वो फिरें प्रभु की और आपके स्वभाव से पाभी उन्हें लिखा है तुम जीती जागती पत्रियां हो आपका एक कार्य जिसको करने के लिए आप बुलाए गए है ये शाया की पुस्तक निकालेंगे साथ उसका एक से तीन पढ़ेंगे उठ प्रकाश मान हो क्योंकि तेरा प्रकाश आ गया है और यहवा का तेज तेरेंगे पर उद्य हुआ है देख पृत्वी पर तो अंधियारा और राज्य राज्य के लोगों पर घोर अंदखार चाया हुआ है प्रन्तु तेरे उपर Yepa उद्य होगा और उसका तीज तूझ पर प्रगट होगा चाती जाती तेरे पास प्रकाश के लिए और राज्य तेरे आरोहन के पर ताप की ओर आएँगे हालेलोया उठ प्रकाश मांनो उठ प्रकाश मांनो और यहोवा का तेज तुझ पर उदे हुआ है इस प्रित्वी पे बाइबर में रिका अंध्यारा है राज्या राज्या के लोगों पर घोर अंधकार चाया हुआ है पाप दुष्टता चाई हुई है करप्शन गिनौने काम करने से वो लज्जानी रहे फैला हुआ है प्रभू का कलाम कह रहा है पर तुझ पर जोती उदे हुई है प्रकाश आ गया है तेज तेरे उपर उदे हुए प्रांतु तेरा उपर यहोवा उदे होगा और उसका तेज तुझ पर प्रगट होगा उसका तेज तेरे में से प्रगट होगा लोग देखेंगे, जानेंगे, वो जोती को आपके अंदर देखेंगे, जाती जाती तेरे पास प्रकाश के लिए, और राजा तेरे अरोहरन के प्रताप की और आएंगे, जाती जाती तेरे प्रकाश के पास, तेरे पास प्रकाश के लिए, लाइट के लिए, कहीं और हर जगा अंदकार चाया हुआ है तेरे पास उस जोती के कारण आएंगे प्रभु चाहता है आज हम उठके प्रकाश मान हो उठें और प्रकाश मान हो वचन के कैरेक्टर में चीन आप जीवित पत्रियां हो आपके अंदर प्रभु का प्रेम प्रभु का अस्तो भाव दिखाई दे आपका प्रभु के अनुसार चलना आप संसार की सिस्टम को कॉपी करने के लिए बुलाई नहीं गए आप चुने गए अलग गए और ठेराई ग कर प्रभु के समुक प्रभु की दिश्या में हमें उठना है हमें चमकना है इस अंसार में घोर अंदकार है हम अंदकार को कॉपी नहीं कर सकते अंदकार के सिस्टम को अपना नहीं सकते हम बुलाए गए हैं इस उस अंदकार में चमकने के लिए मुझे अंदकार में नहीं ठल जाना, मुझे वो चमक बन नहीं है, जो अंदकार को भगाए, आप अलग गए हो, आप अकेले एक एक जन आप में से हजार के बराबर है, जवानों जो मुझे देख रहे हैं, जितने ही लोग, आप चमकने के लिए बलाए गए हो, आपके सुसाइटी में, अतोडे पिंड आपके एरिया में सब बुराई फैली हुए है, पाप फैला हुए है, आप अकेले चमकने के लिए बलाए गए, अकेले प्रभु को रिप्रेजेंट करने के लिए बलाए गए, आपकी जोती जो प्रभु ने ठेराई है, जो प्रकाश प्रभु का है, बड़े से बड़े अं तुझ पर उदे हुआ है तो जब यहोवा का तेज आप पर उदे हुआ है यह कोई भी शत्रू का दुष्ट का अंदकार ठैर नहीं सकता अब जाते हो जहां जाते हो अंदकार भागता है पापकी सामर्थ टूटती है और लोग अपना जीवन प्रभू को देते हैं बैबन में पालुस कहता है लोगों ने मेरे कारण प्रभू की महिमा करें कितनी बड़ी बात है आपके अंदर वो योगता प्रभू ने ठेराई है वो चमक प्रभू ने ठेराई है जो अंदकार को भगाती है अब चमकने के लिए बुलाए गया अब अकेले क्यों नहीं हो रभू का आ प्रगाश को ढूणने के लिए आएंगे लोग अकर्शित होएंगे आपकी और इसमें कुछ अलग है इसमें कुछ अलग है अपकी चमक दिखने पाए बढ़ा है वो तारा जब तीन राजा येश्यू को ढूण रहे थे वो चमकता हुआ तारा तारे की और चल रहे थे और तारा उनकी अगवाई कर रहा था येश्यू तक पहुंचने के लिए उस चमकते हुए तारों ने उन राजाओं को तीन राजाओं को येश्यू तक पहुंचाया आज आपको वो चमकता हुआ तारा बनना है जो लोगों को रूहों को भटके हुआ को अंदकार के लोगों को येश्यू तक पहुंचाने पाए आपको चमकना है वो तारा अगर चमकेगा तब ही दिखाई देगा हलिलुया तारा की पैचान तारा है वो उसके चमक से ही पता चलेगा हलिलुया आपको चमकना है आपको प्रकाश्वान होना संसार में अंध्यारा है, अंधकार फैला हुआ है, आपको उठ रहा है, आपको चागरुक्त होना है, आपको चमकना है, आलेलुए संसार में अंधकार है, लाइबल ब्यान करती है, अगर आप निकालो, बजन सहीता 74, उसका 20 अगर आप पड़ो, अपनी वाचा की सुधी ले, क्योंकि देश के अंधेरे स्थान अत्याचार के घरों से भरपूर है, संसार में अंधकार फैला हुआ है, अत्याचार फैला हुआ है, भरपूर है उस अत्याचार से, देश में ये चीज़े हैं, संसार में ये चीज़े हैं, बाप दोआर पे हैं, पोन पे, आप जाओ हर जगा पे, लोगों के मुँपे गालियां चाही हो यहाँ है, आउनका केरेक्टर, समझ लिए हर जगा पे आप अंधकार को देख रहे हो, समझ लिए, और आपको समझना ह आपकी अपनी पहचान को, आप जोती हो, और जोती जो यहोवा की है, उसमें सामर्थ है अंधकार को भगाने की, आप समझ रहे हो, यहोवा का तेज है, यहोवा का तेज को कोई अंधकार कम नहीं कर सकता, जब आप यहोवा के तेज को लेके चलते हो, तो अंधकार भागता हैं अंध्कार को आप भगाते हो अंध्कार है पर जो जोति आपके पास दोस्थों अंध्कार को भगाने की सामर्बूर भरपूर नहीं आपके यहोवा प्रभू प्रभू यशु के करेक्टर को ले चलना है आपको पाग पवत्रताई का जीवन जीना सामर्थी आप बर पूर आत्मा में भरपूर होके आपको आगे बढ़ना है आत्मा में युद करना है और रूओं तक पहुंचना है आपके द्वारा प्रभुका सुसमाचार होने पर आप जगत की जोती है आलिलुया मती प पैमाने के नीचे नहीं प्रंदु दीवट पर रखते हैं तब उससे घर के सब लोगों को प्रकाश पहुंचता है उसी प्रकार तुमारा उज्याला मनुश्यों के सामने चमके की वे तुमारे भले कामों को देखकर तुमारे पीता की जो स्वर्ग में हैं बढ़ाई करें तुमारा उज्याला मनुश्यों के सामने चमके की वे तुमारे भले कामों को देखकर तुमारे पिता की जो स्वर्ग में हैं बढ़ाई करें महिमा करें पर उसने का मेरे कारण उन्होंने महिमा करें क्यों कब करेंगे जब तुमारे जीवन में उज्याला देखें तुमारे उज्याले से वो चमक को पाएंगे उज्याला लोगों के सामने चमके तुमारे भले कामों को लोग देखे जिससे वो उसकी स्तूति और महिमा करें आपका उज्याला चमके अंदरों के अंदकार भागे लोग आपके जीवन में वो भलाई के कामों को देखकर अपना जीवन प्रभू को सौपिए, आपका कैरेक्टर, आपका स्वभाव, आपकी पवित्रताई, लोग देखकर उनका अंदकार भागे, लोग आपके भलाई के कामों को देखकर प्रभू की महिमा करें, आप समझरों के नहीं, आपका प्रकाश आपको चमकना है, उठना है आप संसार के सिस्टम को कॉपी नहीं कर सकते, आपको अलग ताई का चीवन, आपका कैरेक्टर, प्रभू के अनुसार, आलेलुया, योण ना एक उसका पांच, जोती अंदकार में चमकती है और अंदकार ने उसे ग्रहन ना किया, अंदकार ठहर नहीं सकता, जहां पे जोती आ जाती है, जोती अंदकार में चमकती अंदकार को भगाती है, आप चमकने के लिए बुलाएगे, जब आप जाते हो संसार में, लोगों का अंदकार भागता है, लोगों बेंट करते हैं, बश्या ताप करते हैं, आपकी लाइफ प्रभुत्र काते हैं अपकी लाइफ शमकने के ठेराई गई चमकने के लिए बुलाई गई घ्रलेलुई आपको शमकना ठार नहीं सकते अप अंधकार को कॉपी नहीं कर सकते अप अंधकार को भगाने वाले हो अंदकार को अपनाने वाले नहीं, अंदकार को भगाने वाले हो जाओ अंदकार भागे, रिपेंट करें, लोग की लाइफ़ चेंच हो जवान अपनी जवानी को तुछ मत जान पड़ औरों के लिए एक आदर्ष्ठ है पवत्रताई में, विश्वास में, वच्छन में, एक आतर्ष्ट है, तो लोग तरी लाइफ को देखकर, लोगों की लाइफ चेंज हो, अब चमकने के लिए बलाएगे, आप कॉलेज में, आप स्कूल में हो, आप लाइट हो, आप को चमकना है, आप अलग हो, लोग देखते ह समझ रहे हो, बहुत बारी हमें लगता है, कि लोग हमारे साथ सेटल नहीं हो रहे हैं, हमारे साथ कनेक्टिविटी नहीं बना रहे हैं, हमें अलग-अलग कर रहे हैं, समझ रहे हो, अंदकार का जोती के साथ मेल नहीं है, जोती जहाँ पर आती है, अंदकार ठहर नहीं सकता Don't worry जब वो जोती आ रही है उनको problem हो रही है क्यों? उनका अंदकार भाग रहा है खड़े रहो, अडे रहो अंदकार में ना मिल जाओ पर अपनी पहचान को बनाए रखो वो सारा अंदकार जाएगा और आप एक बड़े बदलाव को लेके आओगे येश्यो के सामर्थी नाम से आलेलोया आपको समझना है प्रभू के plan को पहला यहों ना पहला उसका पांच से अगर हम पढ़े जो समचार हमने उससे सुना और तुमें सुनाते हैं वै यह है कि परमेश्र जोती है और उसमें कुछ भी अंदकार नहीं है यदी हम कहें कि उसके साथ हमारी सहबागिता और फिर अंदकार में चले तो हम जोते हैं और सत्या पर नहीं चलते पर यदी जैसा वै जोती में है वैसे ही हम भी जोती में चलें तो एक दूसरे से सहबागिता रखते हैं और उसके पुत्र येशु का लहू हमें सब पापों से शुद्द करता है। हम भी जोती में चले हैं। तो एक दूसरे से सहभागिता रखते हैं। और उसके पुत्र येशु का लहू हमें सब पापों से शुद्द करता है। प्रभु चाहता है हम जोती में चले हमारे अंदर प्रभु का सभाव दिखाए है। शैली वचन पे अधारेत हो। हमारी लाइस्टाइल, हमारी आदपें प्रभु के वचन पे हो। संसार क्या कर रहा है वो नहीं। हमारा जीवन वचन पे अधारेत हो। वचन पे टिका हो। लोग देखें, इसमें कुछ अलग है। यह हमारी तरह नहीं है। इसका बोलना, चलना, देखना, फिरना, सब अलग है। वचन पे अधारेत हो। हालेलुया। अब चमकने के लिए बुलाएकर। और अब प्रबु को रिप्रेजेंट करने के लिए बलाएकर। हालेलुया। अब जोती में चलने के लिए बुलाएकर लिए अब चमकने के लिए। बोलो मैं जोती में चलूँग। मैं चमकूँगा यश्यो के नाम से . आप समझ रहे हो। दर्ति पे संसार में अंदकार है और आप चमकने के लिए बलाए गए हो अंदकार थैर नहीं सकता जहां पे जोती आती है एक जन आप भजार के बराबर हो आपको संसार को कौपी नहीं करना आप अलग किये गए हो अलग ठेराए गए हो अचे लोगों को प्रब्रम क्यों होती है क्यों मसी के इतना विरोध करते हैं उनको नहीं अंदकार को प्रब्रम होती है खडे रहो अडे रहो अच विरोध हो रहा है सताव हो रहा है अब जानो अंदकार भाग रहा है जोती थमो ना भागो ना खडे रहो वो लोगों का अंद और टाइम आएगा वो अंदकार पूरी रिती से उन्हें छोड़ेगा और वही लोग जो आपका विरोध करते हैं अपना जीवन प्रभु को सौंपेंगे प्रभु को समर्पिट करेंगे वो अंदकार भागेगा येश्यो के समर्थी नाम से आप जोती हो अगर आप हालेलुया अपने वचन अपने जीवन को वचन प्याधारित करना आपके अंदर से प्रभु का सभाव नज़र प्रभु का करेक्टर नज़र आपको चमकना है लोग देखिए इसमें को छलक है उतारा जो लोगों को येश्यो तक पहुंच आए हालेलुया झालेलुया